for nothing के दो uses आप लोग यहां बता रहें, पहला है without charge, बिना pay किये हुए, free, my friend gave me his phone for nothing, मेरे दोस्त ने मुझे अपना phone दिया, बिना कुछ लिये, मतलब मुफ्त में दे दिया, I gave him my shirt for nothing, I will teach you for nothing, means I will not charge, I can use this for no purpose or reason, बे बज़ा, he is always crying for nothing, वो हमेशा बे बज़ा रोता रहता है, क्यों अदास हो, हाना, ऐसे पुचे, why are you sad, for nothing, ने कुछ बात नहीं है, हाना, why did you call me, for nothing, आसे ही कॉल कर दी, हाना, so I called you for nothing, it means, बस ऐसे ही कॉल कर दी, means I didn't have any purpose, हाना, you are not bitten for nothing, तुम बे बज़ा नहीं पिटाते हो, मतलब कोई बज़ा रहती है, ठीक है, he is not famous for nothing, हाना, वो ऐसे ही famous नहीं है, people hate him for nothing, it means what, लोग उसे बे बज़ा नफरत करते हैं, लेकिन जब हम बोलते हैं, people don't hate him for nothing, मतलब लोग उसे बे बज़ा नफरत नहीं करते हैं, मतलब वो है नफरत करने योग, हाना, you are not bitten for nothing, तुम ऐसे नहीं पिटाते हो, you are not scolded for nothing, तुम ऐसे ही डांट नहीं सुनते हो, your mother loves you for nothing, हाना, इसका मतलब क्या हुआ, कि आपकी मा जो है, आपको बे बज़ा प्यार करती है, आप उनके बेटे हैं, या आप उनकी बेटी हैं, ये परियाप्त है, ये काफी है, ठीक है, लेकिन जो और लोग हैं, जो गैर लोग हैं, वो आपको तभी पसंद करेंगे, जब उनको को कोई रिजन दिखाई दे, कोई वजह दिखाई दे, अब अगर लोग पसंद कर रहे हैं, then we will say, people don't like you for nothing, means people see something in you, then that is why they like you, he doesn't come late for nothing, मतलब, वो ऐसे ही देर से नहीं आता है, कोई वजह है, हाना, वो बेवजह देर से नहीं आता है, बेवजह समझो इसका मतलब है, हाना, वजह उदास नहीं है, हाना, कुछ न कुछ बात है, you scolded him for nothing, हाना, तुमने उसे बेवजह दाटा, तुम्हें दाटना नहीं चाहिए था, कोई वजह दाटने वाली नहीं थी, ठीक है?